चम्पारर भारत में महात्मा गांधी के सत्या ग्रह की पहली प्रयोक शाला नील आंदोलन जिसने गांधी को महात्मा बनाया चम्पारण नील सत्या ग्रह की अनकही कहानी रण चम्पारण आकाश्वानी के विशेश प्रस्तिती रण चम्पारण में सुनिये आज की कड़ी बंगाल के माथे से निलहे गोरों के अत्याचार का कलंक मिटा तो वो आकर चम्पारण के माथे पर चिपग गया यहां भी जुल्म करने वाले वही थे जुल्म के तरेके वही थे सिर्फ जगा बदल गई थी बंगाल में नील का अत्याचार इतना था कि कई अंग्रेज पादरी उससे काप गए उनकी सहानुभूती रईयत के किसानों के साथ हो गई वे इसका खुले आम विरोध करने लगे एक पादरी ने अपनी चिठी में लिखा नील आयोग में फरीदपुर के मजिस्ट्रेट E.W.D. लाटूर ने इसकी पुष्टी की कहा कि ये कहानी नहीं सच्चाई है कि नील की एक भी पेटी इंग्लेंड नहीं पहुचती जो इनसानों के खुण से तर नहो उनकी अदालत में ऐसे कई किसान आये जिन्हें गोली मारी गई थी देह भाले से छेद दी गई थी लोगों को मार कर उनकी लाशें गयब कर दी गई थी उन्होंने कहा इस तरह नील बनाना केवल खून बहाना है चमपारण में हालात इससे अलग नहीं थे बलकि बत्तर थे स्थानिये लोगों के साथ पादरियों की प्रतिक्रियाएं भी उग्र थी शायद इसलिए भी कि चमपारण तब तक बंगाल का हिस्सा था बिहार अलग राज्य नहीं बना था पटना में जेवियर सामाजिक अनुसंधान संस्थान के प्रोफेसर फादर जोस कलापुरा का कहना है कि चर्च ने खुल कर किसानों का समर्थन नहीं किया लेकिन तमाम पादरी किसानों के पक्षधर थे बंगाल का बयान चमपारण पर भी उसी तरह लागू था चमपारण पर भी अपली कबल हुआ कुछ मिश्णरी से लिए अपने विक्तिगत तोर पर इस परकार के खाम करते थे और जो उप्रेस्ट परसंस क्लास के साथ मिल करके उनके लिए काम किया थे उनके आवाज उठाए है यह साही बात है लेकिन ओफिशल तोर पर चर्च ऐसा एक रवाया नहीं अपना है बात केवल किसानों के साथ सहानुभूत इतक नहीं थी सन 1745 से बेतिया में बसे इसाईयों के समूह ने भी रईयत का साथ दिया कुछ ने आगे बढ़कर असाहयोग आंदोलन में हिस्सा लिया ऐसा इसलिए भी था कि बेतिया क्रिश्चियन कैथलिक होने के बावजूद देश के दूसरे हिस्से के इसाईयों से भिन्न थे उनकी अलग पहचान आज तक कायम है बेतिया चर्च से सक्रियता से जुड़े हिनरी वाल्टर बेनेडिक्ट इसे और स्पष्ट करते हैं यहां जो है सभी जाती के अनेक धर्मों का समेलन है और सब के साथ हम रहते हैं तो सब को लेकर चलना है न उसी भावना से वह समय के जो पुरोहिते उन्होंने उनको मदद दिया असोयोग अंदूलन में पुरोहित के काम है कि हर व्यक्ति के साथ जो है मिलके काम करना समाज का उत्थान मुसीवे अगर हम सेक्ट में बात देंगे तो उसका कभी उत्थान होगा कभी नहीं होगा बेतिया राज के साथ अच्छे संबंध की वजह से उन्हें सामाजिक तोर पर कोई समस्या नहीं थी बलकि सम्मान था शिक्षा और स्वास्थे के क्षेत्र में काम और निस्वार्थ सेवा ने उन्हें जनस्वीकार्य बना दिया था समाज ने इस बात को भी सकारात्मक धंग से लिया कि चर्च ने लोगों को अपनी परमपरा बदलने के लिए मजबूर नहीं किया महिलाएं सिंदूर लगाती थी चर्च में धोलक और हार्मोनियम बज़ता था और शुब काम में केले के पत्तों से चोकी सजाई जाती थी इन्हीं परमपराओं ने बेतिया के इसाईयों को बहुत सहस्ता से महात्मा गांधी से जोड दिया बेतिया के इसाईयों में कई नाम ऐसे हैं जिनका बिहार सरकार के दस्तावेजों में स्वतंत्रता सेनानी की तरह उल्लेक है उन्होंने चंपारन के आंदोलन में सक्रिय भूमी का निभाई और चर्च ने इसका विरोध नहीं किया टिपणी नहीं की फादर रेमी साह और कलापुरा कहते हैं कि इसाई समुदाय की सक्रियता के तमाम प्रमाण हैं लेकिन ऐसा कोई प्रमाण नहीं मिलता कि उन्होंने चर्च के कहने पर आंदोलन में भागीदारी का फैसला किया हो फादर जोस कलापुरा कहते हैं कि इन इसाईयों ने बंदूकें भी बनाई महत्मा गाधी के चंपारण पहुचने पर दूसरे आम लोगों की तरह बेतिया के ईसाई समुदाय के लोगों ने भी उन्हें संत पुरुष माल लिया दीन बंदू सी एफ एंड्यूस चंपारण में समुदाय के लोगों से मिले जिसके बाद अन्य लोगों ने स्वतंतरता सेनानियों के साथ मिल कर काम किया चर्च का आदर शवाक्य उनकी दिशा निर्धारित करता रहा जिसमें कहा गया था कि चर्च इस फॉर दपूर चर्च गरीब लोगों के लिए है उनका पक्षधर है बेतिया इसाई समुदाय ने इसकी जो व्याक्या की उसका एक अर्थ ये निकलता था कि वो अत्याचार करने वाले का विरोध करेगा भले वो इसाई क्यों नहो उस समय बेतिया के अधिकतर पादरी अमेरिकी और जर्मन थे लेकिन इस रवाईये में बाद में भी बदलाओ नहीं आया जब अंग्रेज पादरी बने चर्च गरीबों का हामी बना रहा और लोग किसानों के फादर कलापुरा के मताविक महात्मा गांधी से पादरीयों की भेंट के बाद बेतिया के इसाईयों पर इसका भारी असर हुआ और उन्होंने गांधी को सहयोग दिया जिब गांधी चमपरण में आये हमारे जो अमेरिकेन फादर्स ते गांधी से मुलाकाद करने के लिए गय थे गांधी से मिले गांधी उनको अच्छा स्वागद किया और उनसे बात चित की और मिश्टरीयों को हमेशे अप्रिशिेट किया है लेकिन उनका जो सत्यागरे के बात है जो मिशनलिय लोग डिरेक्ट हम नहीं देखता हैं कि लोगों को ऐसा प्रेडित किया है कि आप लोग सुतनता संग्राम में भाग लेने के लिए कि यह हमारे रिकॉर्ड में नहीं है लेकिन स्वत्मता संग्राम के लिए उन्होंने काम किया गांधी का सहयोग दे दिया उन्होंने नील की खेती में मुख्यता बृतानी लोग शामिल थे और उनका विरोध इसाई समुदाय कर रहा था चर्च सत्ता प्रतिष्ठान के कामकाज में दखल नहीं देता लेकिन बाइबिल का ये कथन उनके साथ था कि सच्चा इसाई अन्याय के खिलाप खड़ा होता है महत्मा गांधी अन्याय के विरुद्ध थे इसलिए इसाई समुदाय उनके साथ था अभी आप सुन रहे थे आकाश्वानी की विशेश प्रस्तुती रण चंपारण परिकल्पना, शोद, आलेख और स्वर मधुकरू पाध्याय प्रस्तुती विनोत कुमार अगली कड़ी कल इसी समय इसी चानल पर झाल परिकल्पना झाल झाल झाल